Hello students and friends, मैं रूबी संगदार C B SCINECE में आप सभी का स्वागत करती हूँ। यहाँ हम डिस्कस करते हैं केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी के सभी टॉपिक। आज की हम अपने इस वीडियो में Tissue के बारे में डिस्कस करेंगे कि Tissue क्या होता है। आज हम Tissue का इस वीडियो में इंट्रोडक्टरी पार्ट डिस्कस करेंगे कि Tissue क्या होते हैं, कितने टाइप के होते हैं, animal tissues कितने टाइप के होते हैं और ये क्या-क्या होते हैं। सबसे पहले हम समझ लेते हैं Tissue। Tissue है क्या? Tissue एक ग्रुप ऑफ सेल है। मीन्स जो सेल्स होती हैं, छोटी-छोटी जो सेल्स होती हैं उनका एक ग्रुप है जो कि सिमिलर स्ट्रक्चर के होते हैं, जो कि सेम स्ट्रक्चर के होते हैं, जिनका अरेंजमेंट सेम होता है, जो कि जो सेम वर्क करते हैं, जो अपना एक स्पेशल वर्क करते हैं, Tissue कहलाते हैं। Tissue क्या है? Tissue is a group of cell which is similar structure, arrange, arrange in similar manner and perform specific function. जैसे कि किसी भी टाइप की सेल है, वो सारी सिमिलर सेल मिलकर, एक जैसी सेल मिलकर एक पूरा Tissue बनाते हैं। छोटी-छोटी सेल्स हैं, जैसे हम इसको एग्जाम्पल से ऐसे समझ लेते हैं, जैसे कि आपका हाथ, जो आपका हाथ है वो सेम टाइप की सेल से मिलकर बना होगा, ठीक है। जैसे कि आपके हाथ की जो सेल्स हैं वो सारी हाथ की ही सेल्स होंगी, ऐसा नहीं होगा कि वो लेग की सेल्स हो या फिर आपकी नर्वस सिस्टम की सेल्स हो या फिर आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम की सेल्स हो, नहीं, वो सिर्फ आपके हैंड की ही सेल्स होंगी जो कि सिमिलर स्ट्रक्चर की होंगी, जिनका स्ट्रक्चर सेम होगा और जो कि जिनका जो कि एक स्पेसिफिक वर्क परफॉर्म कर रही हो। जैसे कि आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम की जो सेल्स हैं वो सारी डाइजेस्टिव सिस्टम में ही वर्क करेंगी, पूरा वो Tissue बनाएँगी। छोटी-छोटी सेल्स मिलकर Tissue बनाती हैं। फिर जो एक Tissue होते हैं, एक ही टाइप के जो टिश्यूज होते हैं वो मिलकर बनाते हैं Tissue सिस्टम। Tissue सिस्टम के बाद जो सब सारे Tissue सिस्टम जुड़ जाते हैं तो वो ऑर्गन बनाते हैं, ऑर्गन के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन बनाते हैं, फिर वो ऑर्गन सारे मिलकर ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। ऑर्गन सिस्टम के बाद क्या बनता है, पूरी बॉडी बन जाती है। ये है Tissue के बारे में। अब जो, जो Tissue प्लांट में पाए जाते हैं उन्हें प्लांट टिश्यूज बोलते हैं, ठीक है। और जो टिश्यूज एनिमल में पाए जाते हैं उन्हें animal tissue बोलते हैं। तो Tissue क्या है? Tissue is a group of cell which is similar structure and perform similar work, it is called Tissue. अब animal tissue 4 टाइप के होते हैं। Animal tissue mainly 4 टाइप के होते हैं। सबसे पहला है एपिथेलियल Tissue। एपिथेलियल Tissue क्या होता है?
वो कोई भी ऑर्गन को कवर करता है। मीन्स कोई भी ऑर्गन है या फिर कोई कैविटी है, बॉडी के आउटर एंड इंटरनल पार्ट को कवर करता है। जैसे कि आपको अपनी स्किन दिख रही होगी ऊपर, ये आपकी जो बॉडी पर ऊपर स्किन है वो एक एपिथेलियल Tissue है या फिर ऑर्गन में पाई जाती हैं जो उस ऑर्गन को कवर करने का वर्क करते हैं। सेकंड है connective tissue. Connective tissue mainly जो जो Tissue होते हैं और ऑर्गन्स होते हैं उनको सपोर्ट करने का वर्क करता है, उनको जोड़ने का वर्क करता है। कनेक्ट मीन्स क्या होता है? जोड़ना, उनको जोड़ने का वर्क करता है। डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन को, डिफरेंट डिफरेंट टिश्यूज को जोड़ने का वर्क करता है। नर्वस टिश्यूज, नर्वस टिश्यूज हमारे नर्वस सिस्टम में प्रेजेंट होते हैं, एनिमल के नर्वस सिस्टम में प्रेजेंट होते हैं, जो कि स्टिमुलस मीन्स कोई भी उद्दीपक को कंट्रोल करते हैं या फिर उस सिग्नल को हमारे माइंड तक ले जाते हैं। पूरी बॉडी में कई सारे छोटे-छोटे टिश्यूज होते हैं, नर्वस टिश्यूज होते हैं। फिर फोर्थ है हमारा muscular tissue. Muscular tissue muscles में पाए जाते हैं, लॉन्ग सेल से मिलकर बने होते हैं और जो ये जो सेल्स होते हैं वो जो नर्वस Tissue होते हैं उनके इम्पल्स उस, उसके, उसके, उसके द्वारा जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, ये हमारे मेनली फोर टाइप के टिश्यूज़ हैं, epithelial tissue, connective tissue, nervous tissue and muscular tissues. Four type के टिश्यूज पाए जाते हैं किसी भी एनिमल की बॉडी में। अब इन जो टिश्यूज़ हैं हम उनका ब्रीफ क्लासिफिकेशन देख लेते हैं जो कि एनिमल में पाए जाते हैं। टिश्यूज फोर टाइप के हैं, mainly epithelial, connective, muscular and nervous tissue. Epithelial tissues होते हैं स्क्वैमोस टाइप के, ये स्क्वैमोस टाइप के होते हैं, आउटर पे होते हैं, क्यूबाइडल टाइप के होते हैं, क्यूब के लाइक होते हैं, columnar, ciliated and stratified squamous, इतने टाइप के हमारे एपिथेलियल टिश्यूज होते हैं। कनेक्टिव टिश्यूज पाए जाते हैं areolar, adipose, skeleton and fluid. Areolar two type के होते हैं, टेंडन और लिगामेंट्स। ये, ये जो, ये दोनों ही टेंडन और लिगामेंट टिश्यूज होते हैं वो जोड़ने का वर्क करते हैं, बो-, बोन्स को जोड़ने का वर्क करते हैं मेनली। एडिपोज टिश्यूज भी बॉडी के अंदर ऑर्गन्स को जोड़ने का वर्क करता है। स्केलेटल बोन्स होती हैं, बोन भी आपकी पूरी बॉडी में पाई जाती हैं, अलग-अलग बोन्स होती हैं। और cartilage, cartilage bone soft bone कहलाती है, ठीक है, जो आपके ईयर में पाई जाती है, ईयर के आउटर पार्ट में। फ्लूइड Tissue होते हैं ब्लड और लिम्फ। ब्लड आपको पता ही है कि ब्लड फ्लूइड होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है, तो वो लिक्विड टिश्यूज होते हैं। मस्कुलर Tissue थ्री टाइप के होते हैं, स्ट्रेटिएटेड मतलब skeleton tissue, smooth tissue, cardiac tissue. Cardiac tissue heart में पाए जाते हैं, स्मूथ टिश्यूज मसल्स में पाए जाते हैं एंड स्ट्रेटिएटेड टिश्यूज जो स्केलेटन टिश्यूज है वो स्केलेटन से जुड़े हुए होते हैं, बोन्स से जुड़े हुए होते हैं। लास्ट हमारा nervous tissue. Nervous tissue two type के होते हैं, न्यूरॉन्स एंड ग्लिया। ठीक है, इन टाइप के टिश्यूज पाए जाते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छे समझ आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.